Live wire देख रहे हैं आप और मैं हूं आपके साथ रवि शर्मा। कोशिश हमारी रहती है कि तमाम उन लोगों से मिलवाया जाए आपको जो लोग जम्मू कश्मीर से निकलकर बाहर पहुंचे हैं और रिप्रेजेंट कर रहे हैं जम्मू कश्मीर को, चाहे नेशनल लेवल पर, इंटरनेशनल लेवल पर। इस वक्त मेरे साथ बातचीत करने के लिए मौजूद हैं अर्जुमन मुगल, जो कि ज़िला राजौरी के लंबेड़ी गांव से रहने वाली हैं और लगभग पाँच साल के बाद जम्मू कश्मीर में लौटी हैं और अपने गांव भी गई थी। इनसे पूछेंगे कि एक्सपीरियंस इनका किस तरह से रहा, क्योंकि हमने इनसे पहले भी मुलाकात की थी लेकिन उस समय वक्त की कमी थी और अब ये जम्मू का टूर लगाकर फिर मुंबई की तरफ जाने वाली हैं। अर्जुमन, स्वागत करूंगा पहले।
Thank you very much Ravi, nice nice to see you again.
Arjuman, पहले भी आपसे मुलाकात हुई थी जब आप जम्मू आए थे, हमने आपसे मुलाकात की थी एयरपोर्ट के बिल्कुल बाहर, लेकिन उस वक्त आपके पास समय की कमी थी और आज आपसे खूब सारी बातें करेंगे। सबसे पहले यह जानना चाहूँगा कि पाँच साल बाद अर्जुमन मुगल जम्मू कश्मीर आई, इसके बाद सीधा अपने घर लंबेड़ी की बात करें, अपने पुराने गांव, पुरानी यादें आपकी वहाँ पर होंगी। सबसे पहले ये बताएं कि जब आप लंबेड़ी में पहुँचे तो किस तरह से आपका इस्तकबाल जो है वो वहाँ पर किया गया, किस तरह से आपका स्वागत वहाँ किया गया?
हमेशा की तरह जैसे पहले हम जाते थे और हमारे पूरे मोहल्ले के लोग हमें जो है मिलने के लिए आते थे और बहुत मोहब्बत और बहुत खुलूस के साथ में आ, हमारी मुलाकात होती थी। वैसे ही इस बार भी सब लोग बहुत प्यार मोहब्बत से मिले। दो मैंने महसूस किया कि इस बार थोड़े से लोग ज़्यादा परेशान और तंग थे because due to corona सब अंदर रहने की वजह से सबकी थोड़ी सी you know थोड़ा सा डिस्टर्बेंस था लोगों के अंदर because of this corona. But otherwise तो uh, सब लोग खुश थे, अच्छे थे, हमें देख के सब खुश हो गए।
कहाँ कहाँ आप घूमे और कैसा आपको लगा, क्योंकि काफ़ी समय के बाद आप अपने गांव में लौटी थी, कुछ पुरानी यादें फिर ताज़ा हो गई होंगी।
या, बिल्कुल। अ, मैं एक्चुअली मैं मेरी अ, दोस्त के घर गई थी जिसने पहाड़ी की चोटी पे घर बनाया है। सो अदरवाइज़ हम लोग वहाँ पे कुछ जगह हैं जिनका नाम है गर्न, मरचोला, चन्नी और डंडेसर और राजौरी, पुंछ, शाहदरा और ये सब इधर जगह हैं कुछ जहाँ पर मैं हमारे सब रिश्तेदार रहते हैं। लाइक हमारी जो आंटियाँ और अंकल्स और हमारी बहुत बड़ी बिरादरी है एक्चुअली में। तो सबसे जी जी
एक, एक सवाल कर लूँ, एक सवाल कर लूँ, आप मुंबई में थी, मैंने आपका इंटरव्यू किया था, आप अपनी एक दोस्त जिसका नाम काली था उसे याद कर रहे थे, क्या उससे मुलाकात हुई या नहीं हो सकी?
जी बिल्कुल। हाँ। हाँ बिल्कुल, अ, काली जो है वो मेरे उस इंटरव्यू के बाद बहुत बदल गई और जो है काली काली के बच्चे जो हैं वो तीन बच्चे हैं अभी और वो बहुत you know उसके उससे ज़्यादा उसके बच्चे जो है इस बार मेरे दोस्त बन गए और उसके बच्चे मुझे छोड़ के कहीं जाते नहीं। जब भी मैं अपने घर में रहती थी घर में रहती थी तो उसके बच्चे हमेशा मेरे साथ आके रहते थे, तो उससे ज़्यादा तो मुझे उसके बच्चों से मिलके मज़ा आया।
अर्जुमन, अब आप मुंबई में रहती हैं, किसी ज़माने में बचपन आपका जम्मू कश्मीर में बीता है, हालांकि आप काफ़ी समय से अब बाहर ही रहती हैं। क्या फ़र्क आपको नज़र आता है जम्मू में और बाहर में, और ऐसी चीज़ जो आप चाहती हैं कि जम्मू के लोग जो हैं उसे बदलें?
अम, जम्मू के लोग इसे बदलें। एक्चुअली में मुझे लगता है हेल्थ वाइज़ लोगों का थोड़ा सा और ज़्यादा अवेयर होना चाहिए because मैं एक फ़िटनेस मॉडल रह चुकी हूँ, तो इस वजह से अ, मैं थोड़ा बहुत चीज़ों के बारे में जानती हूँ। तो मुझे ऐसा लगता है कि हेल्थ के मामले में थोड़ा सा अ, समझ कमज़ोर है, खाने पीने को थोड़ा और बेहतर करना चाहिए। और यहाँ पे एक बहुत ही ज़्यादा ट्रेंड चला हुआ है कोल्ड ड्रिंक्स वगैरह पीने का, जो कि कोल्ड ड्रिंक जो है हड्डियों के लिए बहुत ही ज़्यादा नुकसानदायक होता है और क्योंकि सोडा, किसी भी तरह का सोडा जो है वो नुकसानदायक होता है। तो मुझे ऐसा लगता है जो हमारा पुराना रिवाज़ था कि आप एक दूसरे के घरों में जाते थे तो फ्रूट्स लेके जाते थे, ड्राई फ्रूट्स लेके जाते थे, वही रिवाज़ जो है फिर से चलाना चाहिए।
सस्ता काम करते हैं ना हम तो।
हाँ, नहीं वो करना चाहिए, लेकिन ये जो कोल्ड ड्रिंक वगैरह है, ये सब चीज़ें जो हैं, though I am a model, I need to represent them, but I am depresenting, but I will say that you know जो सोडा है उसको कम से कम पिएँ, because अभी जो माहौल चल रहा है कोरोना का, इसमें जो है सेहत बहुत मायने रखती है। तो इस वजह से लोगों को अपनी हेल्थ पे ध्यान देना चाहिए और कोल्ड ड्रिंक की जगह पानी पीना चाहिए, जो कि बहुत ही कॉस्ट इफ़ेक्टिव है।
अर्जुमन, अगर बॉलीवुड की बात करें तो कितनी जल्दी अर्जुमन जो हैं वो फिर पर्दे पर दिखने वाली हैं? आपकी जो नई फिल्म रिलीज़ होने वाली है बहुत जल्द, वो कौन सी है?
जी। अ, मेरी आने वाली फ़िल्म है तीन शानें, जिसको डायरेक्ट किया है अनीस बारूदवाला ने और इसके प्रोड्यूसर हैं संजय सुंटकर। और ये फ़िल्म जो है ये होपफुली होपफुली मार्च तक रिलीज़ होगी। तो मुझे उम्मीद है कि वो फ़िल्म अच्छी लगे सबको।
अर्जुमन, एक और सवाल करूंगा, अगर एक्टर की बात की जाए, किससे काम करना आपको सबसे अच्छा लगता है और किसके लिए अर्जुमन चाहेंगी कि वो उनके साथ काम करें?
जी।
क्योंकि काम तो जहां भी आप करेंगी अच्छा ही करेंगी, लेकिन एक एक दिल में होता है कि कोई बंदा आपको पसंद होता है, कोई एक्टर आपको पसंद है जिसके साथ आप लाइफ में काम करना चाहती हैं।
अम, ऐसे तो मैं सभी एक्टर्स के साथ काम करना चाहती हूँ, जितने भी बॉलीवुड में एक्टर्स हैं, अच्छे एक्टर्स, उन सब के साथ काम करना चाहती हूँ मैं।
लेकिन कोई आपको जो पसंद हो, जो दिल के करीब हो?
अ, ऐसे मैं शाहरुख खान के साथ काम करना चाहती हूँ।
शाहरुख खान के साथ।
शाहरुख खान जो है वो मेरे पसंदीदा एक्टर हैं और उनकी एक्टिंग मुझे बहुत पसंद है और उनके उनकी फ़िल्में मुझे बहुत पसंद है, उनकी मुझे कहानियाँ बहुत अच्छी हैं। उन उन वो जिस तरह के you know heroines लेते हैं, मुझे उनकी हीरोइंस भी बहुत पसंद है।
अगर हीरोइन की बात करें तो कौन सी हीरोइन जो है वो आपको सबसे ज़्यादा पसंद है, जिसको आप फॉलो करती होंगी जब आप छोटी होंगी, आप उसे फॉलो करती होंगी, या अब तक आप उसे फॉलो करते हैं?
एक्चुअली एक नहीं, बहुत सारी ऐसी हीरोइंस हैं, बट उसमें से कुछ नाम मैं आपको बताती हूँ। जैसे सबसे अच्छी अदाकारा मुझे लगती थी मीना कुमारी अच्छी लगती हैं और मुझे वैजयंती माला जी का डांस बहुत अच्छा लगता था, आ, लगता है, अभी भी लगता है। और फिर उसके बाद में मुझे
थोड़ा थोड़ा इक्कीस बीस उन्नीस में आ जाएं।
तो उसके बाद में नहीं, मैं एक्टिंग के बारे में बात करूँ तो मैं ऐसे इन सब एक्ट्रेसेस को, इनकी एक्टिंग का जो अंडरस्टैंडिंग लेवल था वो मुझे बहुत पसंद है।
मैं समझ गया, मैं समझ गया, मैं मैं समझ गया, लेकिन अब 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 दो उन्नीस बीस इक्कीस पर आते हैं।
अ, अभी अगर देखा जाए तो अभी मुझे अ, थोड़ा 19-20 में मतलब अ, जैसे मुझे रानी मुखर्जी बहुत पसंद है और मुझे अ, काजोल बहुत पसंद है। अ, मुझे कटरीना कैफ़ भी बहुत अच्छी लगती है और ऐश्वर्या राय मुझे बहुत अच्छी लगती हैं और फिर उसके बाद में माधुरी दीक्षित मुझे बहुत पसंद है।
ये लिस्ट तो लंबी हो गई, अब आगे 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 आ, आगे बढ़ते हैं।
हाँ, तो बहुत सारी हीरोइंस हैं एक्चुअली, एक एक्ट्रेस नहीं है मुझे एक्चुअली मैं बॉलीवुड की सारी एक्ट्रेसेस मुझे बहुत पसंद हैं।
आप अर्जुमन, ये भी कहा जाता है कि बॉलीवुड की बात करें तो कुछ चुनिंदा लोग जो होते हैं उन्हें ही बॉलीवुड में काम मिलता है, लेकिन अर्जुमन थी, चुनिंदा नहीं थी, एक छोटे से गांव से गई थी और तीन चार फिल्में आप कर चुके हैं, तमिल फिल्में कर चुके हैं, बॉलीवुड की फिल्में कर चुके हैं, हिंदी फिल्में आप कर चुके हैं, तो इस पर आप क्या कहेंगे कि चुनिंदा ही लोगों को काम मिलता है?
नहीं, ऐसा कुछ नहीं है। ये तो एक बहुत ही गलत बात है जो लोगों ने यूँ ही फैलाई हुई है। बट सच बात ये है कि जिसके अंदर टैलेंट है उसको काम मिलेगा। और बहुत सारे लोगों में मैंने देखा वो आ, मतलब वो खूबसूरती को लेके कंपटीशन लगाने लगते हैं। बट उनको मैं ये कह दूँ कि अगर आप खूबसूरत हैं और आप कुछ करना चाहते हैं, जो मतलब अगर आपको लगता है कि आपके अंदर कोई भी ऐसा एक्टिंग टाइप का टैलेंट नहीं है और आप खूबसूरत हैं, तो आप मॉडलिंग करें, आप एक्टिंग में ना जाएं। और अगर आपके अंदर टैलेंट है, आप भले ही खूबसूरत ना दिखते हों, तो आप
यही सवाल करूंगा कि क्या बॉलीवुड में आने के लिए खूबसूरत होना ज़रूरी है?
नहीं, खूबसूरत होना ज़रूरी नहीं है, टैलेंटेड होना ज़रूरी है।
टैलेंट।
अगर आप खूबसूरत हैं तो आप मॉडलिंग कीजिए, क्योंकि मॉडलिंग की जगह खूबसूरती, खूबसूरती की जगह मॉडलिंग में है। खूबसूरती जो है, बाकी बॉलीवुड में तो खूबसूरती को इतना वैल्यू नहीं दिया जाता है, बल्कि टैलेंट को वैल्यू दिया जाता है।
अर्जुमन, एक सवाल और करूंगा, ये भी कहा जाता है कि जो लोग बॉलीवुड में पहुंचते हैं, खासकर लड़कियों की बात करें, हरास किया जाता है, डराया जाता है, इस इस पर क्या कहेंगे?
जी। इस पे यही कहूँगी कि आप जाके गलत लोगों से मिलते हैं, और जो अगर देखो हर जगह लोग गलत बात करते हैं, और अगर कोई आपसे गलत बात करता है तो आप एक्सेप्ट ना करें, आप पहचानें ना, आपकी खुद की आप यूज़ करें अपनी समझ को, और जहां आपको गलत लोग मिलते हैं आप वहां ना जाएं, आप उनके साथ काम ना करें।
लोगों की जो परेशानियां उस वक्त बढ़ जाती हैं इस सोच को लेकर जब बॉलीवुड के अंदर ही कुछ लोग इस तरह के बयान दे देते हैं, चाहे वो लड़कियों की बात करें, चाहे वो लड़कों की बात करें।
देखो देखो, सही और गलत जो है सबके साथ होता रहता है, लेकिन क्या होता है कि आप किस तरह डील करते हैं गलत लोगों के साथ और किस तरह डील करते हैं सही लोगों के साथ, इस पे बहुत डिपेंड करता है। और आप कितने अ, मतलब आपके अंदर एक्चुअली में ये अंडरस्टैंडिंग की बात है कि जहाँ लोग गलत होते हैं वहाँ पे आप आगे कदम ना बढ़ाएं। आपने कदम आगे बढ़ाया तभी तो आप फंसे। जिन लोगों ने भी गलत बात की उन लोगों का आप अगर उनकी हिस्ट्री उठा के देखेंगे तो आपको अपने आप समझ में आ जाएगा कि उन्होंने खुद ही गलत कदम उठाया और फिर उसके बाद में वो आके उनके जिनके साथ उन्होंने गलत कदम उठाया उनके ख़िलाफ़ आके बोले। तो आपने क्यों गलत कदम उठाया? आप उठाते ही नहीं।
अर्जुमन, कितना प्राउड फील करती हैं कि वो जम्मू कश्मीर से हैं और मुंबई में इस वक्त बॉलीवुड के अंदर हैं?
देखिए, अगर काम करना है तो मैं अपने काम के बिना मतलब ज़िंदगी अपनी महसूस भी नहीं कर सकती हूँ, सोच भी नहीं सकती हूँ। तो अगर काम करना है तो बॉलीवुड में, मुंबई में रहना ज़रूरी है, मगर अगर अगर काम ना करूँ मैं तो फिर मैं जम्मू में ही रहना चाहूँगी। I feel so proud of Jammu Kashmir because this is such a beautiful place and it's such a beautiful place and the weather is amazing here. It's a very unique place actually. मेरे ख्याल से पूरी दुनिया में सबसे अलग जगह है ये। तो ये जगह तो खूबसूरत ही है और जगह सारी अच्छी होती हैं, ऐसा नहीं है कि सिर्फ जम्मू ही एक बहुत अच्छा है, बाकी जगह ख़राब है।
अर्जुमन मुगल की बात करें तो सोशल मीडिया इस्तेमाल करती हैं अर्जुमन मुगल सोशल मीडिया पर कितना एक्टिव रहती हैं और कौन कौन से प्लेटफार्म यूज़ करती हैं?
अ, मैं बेसिकली इंस्टाग्राम, ट्विटर और फेसबुक पेज यूज़ करती हूँ और वो भी मैं बहुत ज़्यादा एक्टिव नहीं हूँ, ऐसे कभी कभी यूज़ करती हूँ, मगर आप मुझे अगर चाहें तो आप मुझे you know Facebook page और इंस्टाग्राम और ट्विटर पे फॉलो कर सकते हैं।
कोई आपको फॉलो करना चाहिए तो कैसे बता देंगे इंस्टा पर कौन सी आईडी पे फॉलो कर सकता है आपको?
इंस्टा पे अर्जुमन मुगल ऑफिशियल और फेसबुक पे भी अर्जुमन मुगल ऑफिशियल और ट्विटर पे अर्जुमन मुगल ऑफिशियल। <laughs>
अर्जुमन, अगर बात करेंगे आपके गाँव की, क्योंकि इस बार आप गाँव में गए थे, कोई ऐसी याद जो ताज़ा हो गई हो, क्योंकि काफ़ी समय के बाद आप अपने गाँव में गए थे?
यादें तो बेशुमार हैं। मैं तो एक ही चीज़ कलेक्ट करती हूँ, मैं जहाँ भी जाती हूँ वहाँ पे मैं यादें और नॉलेज कनेक्ट कलेक्ट करती हूँ। तो आ, कोई एक हो तो बताऊँ, बेशुमार यादें हैं और बेशुमार यादें ताज़ा भी हुई। <laughs> I am so sorry, बहुत यादें हैं।
मैं मैं समझ सकता हूँ क्योंकि आप लगभग पाँच साल के बाद यहाँ आई हैं, क्योंकि आपका बचपन जो है वो यहाँ गुज़रा है और यादें तो बहुत सी होंगी। अब चलते हैं जम्मू कश्मीर की दूसरी लड़कियाँ जो अभी बॉलीवुड का सफ़र तय करना चाहती हैं, उनको लेकर अर्जुमन क्या कहेंगी, क्योंकि प्लेटफार्म नहीं मिलता और जो हौसले होते हैं वो दम तोड़ जाते हैं रास्ते में।
आ, मैं ये कहना चाहूँगी कि आप आप पहचानें अपने आप को एंड बी कॉन्फिडेंट। अगर आपके अंदर टैलेंट है तो आपको मंजिल ज़रूर मिलेगी और अगर आपके अंदर टैलेंट नहीं है तो आप अपने आप को दर बदर ना करें। जो आपके लिए आपके माँ बाप सोचते हैं वो बेहतर होता है, उनके ख़िलाफ़ कभी ना जाएं और जो है अपना अगर आप आगे जाना चाहते हैं और आप टैलेंटेड हैं तो डेफिनेटली आप ट्राई करें, आपको मंजिल मिलेगी ज़रूर।
टिप्स टिप्स क्या देंगे? अर्जुमन बॉलीवुड में पहुंच चुकी हैं, हाँ। कोई और लड़की जम्मू कश्मीर की जो बॉलीवुड में जाना चाहती है, अर्जुमन की कभी कोई सहायता लेना चाहती है तो कैसे ले सकती है?
मैं समझती हूँ कि कला एक बहुत ही रूहानी और बहुत ही खूबसूरत चीज़ है और इसके लिए इंसान को बहुत सच्चा, ईमानदार और अच्छा होना पड़ता है। अगर आपका दिल साफ़ है, आप अच्छे हैं, ईमानदार हैं, मेहनती हैं, तो एक अच्छा इंसान कहीं भी कामयाब हो जाता है।
अर्जुमन कितनी मेहनत करती हैं खुद को फिट रखने के लिए?
एक्चुअली में मैं you know मेरा वेट अभी 68 था जब मैंने ये फ़िल्म की तीन शानें, क्योंकि इस फ़िल्म में मैंने एक ऐसी औरत का रोल किया है जिसकी बच्ची जो है कम से कम सात आठ साल की बच्ची है उसकी, तो इसके लिए मैंने थोड़ा वेट गेन किया था। So I was 68 and अभी मैंने जो है योगा और डाइट से ट्वेंटी टू के जी रिड्यूस किया है। So I am back to my previous body and I
weight बढ़ाना आसान है कि कम करना?
I think weight बढ़ाना गुनाह है <laughs> और कम करना आसान है, कोई मुश्किल नहीं है। अगर आप सोचो तो मुश्किल है, सोचो तो आसान है।
अगर टेस्ट की बात करें तो हमें अपनी जो जीभ है उस पर कंट्रोल करना पड़ता है, तो सब कुछ खा लेती हैं या ध्यान रखती हैं अपनी फिटनेस का?
देखिए एक्चुअली में देखो, जो जो भी इंसान एक्चुअली जब पेट किसी का भी बड़ा होता है, इसका मतलब ये होता है कि आप ज़्यादा खाना खाते हैं। जितना आपको खाना चाहिए उससे आप ज़्यादा खाते हैं। आप एक्चुअली कंट्रोल में कुछ भी खाएं आपको बुरा नहीं लगेगा। बस कुछ चीज़ें हैं जैसे मैं आपको सजेस्ट करना चाहूँगी कि एक जो मैदा है वो ब्लीच्ड है और रिफाइंड है, इसलिए मैदे की बनी हुई कोई भी चीज़ ना खाएं और ऑयल ना खाएं किसी तरह का भी। आप घी और सरसों खा सकते हैं, सरसों का तेल वगैरह, और नारियल तेल खा सकते हैं या फिर you know ज़ैतून का तेल खा सकते हैं। और अदरवाइज़ आप जो है तेल ज़्यादा ना खाएं, नमक, शक्कर और मैदा ना खाएं और बाकी सब चीज़ें खा सकते हैं।
अर्जुमन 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 ये कहा जाता है कि जब लोग बड़े हो जाते हैं वो बदल जाते हैं, उनका बात करने का अंदाज़ बदल जाता है, उनके रहने का अंदाज़ बदल जाता है। अर्जुमन से जानेंगे कि जैसे अर्जुमन पहले थी अब बॉलीवुड में पहुंच चुकी हैं, उसी तरह की हैं या अपना जो लाइफस्टाइल है वो चेंज कर चुकी हैं?
मैं कुछ नहीं बदलती। एक्चुअली में बदलना पड़ता है वक्त के साथ में, लोगों के साथ में, जैसे लोग होते हैं वैसे इंसान को होना पड़ता है। नहीं तो फिर जो है जब आप मैच नहीं कर पाते किसी के साथ तो फिर लोगों को बुरा लगता है, अनकंफर्टेबल हो जाते हैं लोग और वो कंफर्टेबल नहीं रहते आपके साथ में। इसलिए जैसे लोग होते हैं वैसे हो जाना, और एक एक्टर है उसको कैरेक्टर बदलने में ज़्यादा मुश्किल नहीं होती है, तो जैसे लोग होते हैं उनके साथ वैसे हो जाना ज़्यादा बेहतर है। मैं तो समझती हूँ कि बूढ़ों के साथ बूढ़ा, जवान के साथ जवान और बच्चे के साथ बच्चा हो जाना बेहतर है।
अर्जुमन, आपके माता पिता की बात करें, क्योंकि उनसे भी हमारी मुलाकात हुई काफ़ी समय के बाद, हमने भी उनसे मुलाकात जो है वो की है। किस तरह का सपोर्ट जो है वो आपको अपनी अम्मी से, अब्बू से रहता है?
वो दे आर ऑलवेज सपोर्टिव, वो हमेशा मेरे साथ में हैं। वो एक्चुअल में वो मेरे काम में ज़्यादा इंटरफेयर नहीं करते हैं। वो जानते हैं कि मैं मतलब मैं अपने दम पे चलती हूँ। I believe in being alone and standing alone and you know मैं अपने सारे फ़ैसले ख़ुद करती हूँ। इस वजह से वो uh, मेरे फ़ैसलों पे यकीन करते हैं। उनको लगता है कि मेरे फ़ैसले जो हैं वो हमेशा हमेशा तो मेरे हिसाब से तो हमेशा सही नहीं होते, बट उनको ऐसा लगता है मेरे फ़ैसले हमेशा सही रहते हैं, तो वो मुझे हमेशा सपोर्ट करते हैं और मेरे मेरे हर फ़ैसले में वो you know मेरी हाँ में हाँ मिलाते हैं।
आखिरी सवाल करूंगा, क्या मैसेज आज जम्मू कश्मीर की जनता को देना चाहते हैं? अर्जुमन मुगल क्या मैसेज देना चाहती है उन्हें, क्योंकि अर्जुमन अब वापस बॉलीवुड की तरफ जा रहे हैं?
कहना चाहूँगी कि देखिए, प्यार मोहब्बत बहुत बड़ी चीज़ है, तो प्यार करना सीखिए, नफ़रतें मिटा दीजिए और जैसे अंदर है वैसे बाहर रहिए। नकली होने का कोई मतलब नहीं है, जैसे आपके मन में आप महसूस करते हैं वैसे ही आप बाहर रहिए। झूठी दुनिया, झूठ झूठ बिल्कुल गलत है और जो सच होता है, झूठ वही बोलें जो किसी का नुकसान ना करे बेसिकली। और जो है अपने आप, अपना मन सच्चा रखें, साफ़ रखें और सबसे प्यार करें, नफ़रतें ख़त्म करें और किसी को भी गालियाँ ना दें। गालियाँ देना गलत बात है, आपकी गालियों से कुछ नहीं बदलने वाला है, सिर्फ आपकी असलियत सामने आने वाली है। ये पता चलने वाला है कि आप कितने अच्छे या बुरे हैं जो गालियाँ दे रहे हैं। तो इससे किसी को क्या फ़र्क पड़ेगा आप गालियाँ देंगे तो? इसलिए गालियाँ ना दें, प्यार मोहब्बत करें। यही मेरा एक्चुअली में मैसेज है कि लव is important. Love.
बहुत बहुत शुक्रिया अर्जुमन, फिर कभी आपसे मुलाकात करेंगे।
Thank you very much. ज़रूर।
ये थी अर्जुमन जो कि हमारे साथ बातचीत कर रही थी। अर्जुमन की बात करें तो अर्जुमन जम्मू कश्मीर के ज़िला राजौरी के लंबेड़ी गांव की रहने वाली हैं और इनसे पहले भी हमने मुलाकात करवाई थी और आपसे वादा किया था कि फिर एक बार अर्जुमन से मुलाकात करेंगे, क्योंकि पाँच साल के बाद अपने गांव लौटी हैं, इनकी कुछ यादें थी और गांव में आकर इन्हें किस तरह का लगा इस पर भी हमने बातचीत की और इनका रहने का जो स्टाइल है वो किस तरह का है उस पर भी बात की। फिलहाल के लिए दें इजाज़त, आगे फिर एक शख्सियत के साथ आपकी करवाएंगे मुलाकात। तब तक के लिए मुझे दें इजाज़त, आप देखते रहें Live Wire। नमस्कार।